हाइपरटेंशन हमेशा टेंशन से होता है और टेंशन देना बहुत आसान है और टेंशन के लिए ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना पड़ता। कोई आदमी इधर से आ रहा है, जान ना पहचान, आप नमस्ते करो, अगला टेंशन में आ जाएगा। एक आदमी मुंह उतारे बैठा हुआ था। मैं बोला भाई ये मुंह उतारे क्यों बैठा है, क्या हो गया? बोले एक दिन दुनिया ख़त्म हो जाएगी, एक दिन सब मर जाएंगे। मैं बोला ये तो है ही। बोले मैं भी मर जाऊंगा। हाँ तुम भी मर जाओगे, बस उसी का टेंशन है। किस बात का टेंशन है? बोले जो सबसे आखिरी में मरेगा उसको कौन ले जाएगा। तो टेंशन लेना बहुत सरल है और इसके कारण, टेंशन के कारण बढ़ता है हाइपरटेंशन। कलकत्ता में एक बाईपास सर्जरी के अस्पताल के सामने, क्योंकि हाइपरटेंशन से फिर हृदय रोग उत्पन्न होता है, इसलिए हाइपरटेंशन डे के दिन एक बात याद रखें, जितना आनंदित रहेंगे, खुश रहेंगे तो हृदय भी मजबूत रहेगा और रक्त का जो संचार है वो भी मजबूत रहेगा। कलकत्ता के बाईपास अस्पताल के सामने एक बोर्ड लगा है कि खोल लेते दिल अगर हंस बोल कर यारों के साथ, खोल लेते दिल अगर हंस बोल कर यारों के साथ, तो फिर हमको नहीं खोलना पड़ता औजारों के साथ। इसलिए हाइपरटेंशन को दूर करना है तो टेंशन को दूर कीजिए। ये मेरी आपसे गुजारिश है। नमस्कार। हाइपरटेंशन दूर कीजिए, पहले टेंशन को।